हैलो फैंट्स वैलकूम बैक टू माई चैनल फैंट्स आज मैं आपको जो नुस्का बताऊंगी यह नुस्का इतना फाइदेमन्द है कि अगर आप इसका यूज एक बार अपने बालों में कर लेंगे तो आपके बालों की जड़ों को ऐसे मजबूती मिलेगी ऐसे बालों की ये ग्रोथ होगी कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा ये इन उसका इतना फायदे मन्द है कि ये आपके सारे सफेद बालों को एक ही बार में काला भी बना देगा बालों का जड़ना दो मुहपन बालों का जाड़ू की तरह दिखाई देना इन सब इस समस्यां को अगर आप खतम करना चाते हैं और आप चाते हैं कि आपके बाल तेजी से ग्रोथ करें आपके बाल एकदम से देखने में बहुत अच्छे हो यानि कि आपके बालों में चमक हो सिल्की हो स्मूध हो तो एक बार अपने शैंपू के अंदर इस नुस्खे का ज़रूर यूज़ करके कि यह पेस्ट क्या है फ्रेंड्स यह चाय पत्ती का पानी आपको फ्रेंड्स चाय पत्ती लेनी है जो भी आप घर में यूज़ करते हैं वो चाय पत्ती के दाने आपको लेने हैं और मात्र एक चम्मत चाय पत्ती ही लेना होगा एक चम्मत चाय पत्ती को फ्रेंड्स आप आदे गिलास पानी में दो से तीन ख़द का लगा लिजे उसके बाद आप इस पानी को ठंडा करके इसका यूज कीजेगा और अब आपको फ्रेंड्स इसमें एक पूरा पाउज शैंपू एड करना होगा फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नही करने के बार अब आपको मांत्र इसमें एक चीज और एड करनी है वह है अलो विरा जयल अगर आपके पास एलो वेरा जैल का प्लाण्ट तो वहं से आप एलो वेरस जयल को प्लांट शेंग सब्सक्राइब अगर आप दो शैम्पू के पाउच यूज़ करते हैं तो आप वह भी ले सकते हैं इस तरह आप इसे अच्छे से mix कीजिए जब यह अच्छे से mix हो जाएगा तो आपको इसका इस अपने बालों में करना हो गया याने कि इस पेच्ट से आप अपने बालों को एक बार wash करके जरूर देखिए जब आप इससे अपनी बालों को वुश करेंगे तो आपके बालों की जड़ों में लगते ही बालों की जड़ों में ऐसे समाएगा कि आपके बालों की जड़े कमजोर हो गई है उन्हें एक ही बालों में तेजी से पोश्यून मिल जाएगा एक ही बार में बालों का जढ़ना ये हमेशा के लिए बंद कर देगा और इसके लगाने के बार आपको अपने बालों में अलग से सैंपू करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी तो फ्रेंड्स अगर आप भी अपने बालों की हेर ग्रट को तेजी से बढ़ाना चाते हैं तो मात्र फ्रेंड्स आपको वीक में एक बार इसका यूज़ जरूर करना है तो friends ये था आज का मेरा वीडियो आज की वीडियो में इतना है वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक करे शेयर करे और COMMENTS के जरीए भी मुझे जरूर बता है चैनल पर न्यू है या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए